नमस्कार मैं हूँ द्रक्टर पूजा पाटिया, गोल्ड मेलिस अस्ट्रोलजर, टैरो कार्ड रीडर, निम्रोलेजिस्ट, वास्तु कंसल्टन्ट और लाइफ काउंसलर आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कन्या राशी के लिए औगस्ट का महीने का टैरो स्कोप कैसा जाने वाला है कन्या राशी वालों के लिए ओगस्ट का महीना तो चलिए शुरुवात करते हैं करियर के कार्ड क्या कहते हैं कन्याराशी यानि की वर्गोस और was करियर के मैंने कार्ट निकाले हैं तो देखिए सबसे पहले वील ओ फॉर्चुन का कार्ड आया है तो बहुत लखी रहने वाला है और अगस्ट का महीना कन्या राशी वालों आपके लिए क्योंकि यहां पे ऐसा कुछ जो आप डिजर्फ करते हैं जो अब तक नहीं मिला है भी होता है कन्या राशी वालों के लिए तो बहुत ही पॉजिटिव जाने वाला है वील ओ फॉर्चुन आपकी किस्मत के ताले खुल दे हुए नजर आ रहे हैं आपकी किस्मत के सितारे जो हैं वो बहुत जबर्दस बुलंदी पर नजर आ रहे हैं करियर के पॉइंट और उसे चीजे बहुत बढ़िया हैं जो चीज आपको अभी तक नहीं मिली थी चाहे वो बिजनेस हो चाहे वो जॉब हो चाहे वो कोई नया प्रोजेक्ट हो वो ऑगस्ट के महीने में आपको मिलता हुआ नजर आ रहा है तो खुश हो जाईए और महनत करना बिल्कुल भी ना चोड़ें कन्या राशी वाले तो चलिए अब देखते हैं कन्या राशी वालों के लिए लवन रिलेशनशिप के कार्ट क्या कहते हैं लवन रिलेशनशिप के कार्ट में देखिए जिन लोगों की जिन्दगी में अभी तक कोई पार्टनर नहीं था आपको नया पार्टनर म इमोशनल नीट्स को समढने की कोशिश कीजिए, कहीं न कहीं आपका पार्टनर मुझे डिस्टर्ब दिख रहा है और आपका सपोर्ट चाहिए बहाँ पे, जो आप नहीं दे पारे हैं या आप अनकॉंचिसली या कॉंचिसली इग्नोर कर रहे हैं, तो अपने पार्टनर की फ अब वर्गोस के लिए फिनांसिस क्या कहते हैं अउगस्ट के महिने में, बहुत ही बढ़िया कार्ट आए हैं, देखिए फिनांसिस में लवर्ज का कार्ड आया है, जो ये दिखाता है कि आप किसी के साथ पार्टनर्शिप में कोई इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, भी नए उपरचुनिटीज मिस ना कीजिए, आपके लिए ऑगस्ट के महिने में नई फिनांचल ऑपरचुनिटीज, नए उपरचुनिटीज आ रही हैं, उनकी तरफ ध्यान दीजिए और कोई न कोई female आपकी help करती हुई नजरा रही है, आपकी mother हो सकती है, आपकी sister हो सकत उनका बहुत important role मुझे नजर आ रहा है आपके financials में August के महिने में तो definitely सब कुछ बहुत positive है कुछ partnership में यदि आप शुरू करना चाहते हैं तो बहुत ही शुब है यह महिना आपके लिए आप कीजिए और इसमें आपकी बहुत तरक्की होती हुई नजर आ रही है चलिए अब के लिए health क्या कहती है फटाफट देख लेते हैं health के cards बहुत positive आपका birthday month है enjoy कीजिए आपकी health बहुत अच्छी दिख रही है किसी भी तरह की कोई भी दिकत नहीं दिख रही है अपनी जो life pattern है अपना routine है उसको अच्छे से follow कीजिए किसी भी चीज की delay मत कीजिए अपना normal routine र चलिए अब फटाफट आपके लिए एक guidance निकाल लेते हैं कि आपकी guidance tarot के लिए क्या कहती है तो tarot guidance यहाँ पे दिखाते हैं कि देखिए आपना बहुत महनती है वर्गोज आप चाहते हैं कि हर काम खुद ही करें लेकिन यहाँ पे delegation का card आए green tarama का card आए जो यह कहती है कि ज काम जो है आगे delegate करना शुरूब कीजिए और monitoring कीजिए सब कुछ अपने कंदे पर अपने सिर पर मत लीजिए चोटा चोटा काम जो आप आगे divide कर सकते हैं वो divide कीजिए चाहे वो job हो चाहे वो business हो या आपका खुद का काम हो आप जो काम outsource कर सकते हैं उन्हें outsource कीजिए यह तरीका है आपकी जिम्दगी में तरक्की पाने का तो यह था वर्गोस के लिए overall taroscope August के महिने का यदि आपकी लाइफ में किसी भी तरह की दिक्कत परेशानी चल रही है चाहे वो love and relationship है चाहे वो career है चाहे वो finances है चाहे वो education है चाहे वो foreign settlement है या कोई negative energy की problem है तो आप मुझ के लिए इस चैनल को like subscribe और share करना ना भूले नमस्कार